हमारे साथ आरजेडी के वरिष्ठ नेता, मुख्य प्रवक्ता और सांसद Manoj Jha हैं। मनोज जी, congress ने डिक्लाइन कर दिया इनविटेशन, आपकी पार्टी को अभी तक मिला नहीं है, आपने बताया। कैसे देख रहे हैं congress के फैसले को और इंडिया अलायंस का क्या रुख रहेगा टोटल?
देखिए, आपको एक बात स्पष्ट तौर पे कहूं कि आपने congress की प्रेस विज्ञप्ति पढ़ी है?
जी जी।
हुँ? भगवान राम के प्रति आस्था ये जन जन में है, कण कण में है, उससे अस्वीकार्यता किसी की नहीं हो सकती, क्योंकि गांधी इस पार्टी से जुड़े रहे हैं ना, दुनिया छोड़ के गए तो हे राम कहते हुए गए। राम की जो संकल्पना है ना, बापू की थी निर्गुण निराकार, कबीरा कूता राम का मुतिया मेरा नाम, गले राम की जेवड़ी जित खेचे चित जाऊं। तो जेवड़ी जब तैयार करेगी जाएंगे। तो आप उसको, मुझे दुख की बात का है कि बीजेपी को तो छोड़िए, मीडिया एक इस तरह के आ, मैं आक्रमण की शैली में बैठा हुआ। आप देखिए क्या क्या हेडलाइन चलते हैं। राम की अवधारणा पता है, राम क्या थे, मतलब कोई कुछ कह दे, ये व्यक्ति के, जैसे मैं आपको एक उदाहरण दूं, हनुमान जी को बहुत मानता हूं, लेकिन मंगलवार को मंदिर जाऊं जरूरी नहीं है, बहुत भीड़ भाड़ होती है, मैं बुध को जाऊंगा। तो ये मत तय करिए, हमारे संविधान के अंदर भी ना आस्था को लेकर के स्पष्ट बातचीत है, इसका सम्मान होना चाहिए। और राम का कॉपीराइट बीजेपी और संघ का तो कतई नहीं हो सकता, ना आचरण में ना व्यवहार में। वही हम कहते हैं ना जो कबीर, फिर से मैं दोहरा रहा हूं, तो कबीरा कुता राम का बताया आपको, अब दूसरा बता रहा हूं। माला फेरत जुग गया मिटा ना मन का फेर, करका मन का डारी के मन का मन का फेर। तो प्रधानमंत्री जी और उनकी पूरी टीम मन का मन का फेरी है। दो करोड़ रोजगार, रामचंद्र जी खुश होंगे क्या आपने झूठ बोल दिया? दो करोड़ रोजगार के इस पर आए थे आप, मंदिर पे नहीं आए थे, चुप हो गए आप। अस्पताल आपके बीमार चल रहे हैं, मर्यादा पुरुषोत्तम खुश होंगे आपके आचरण से। मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा राम की वहां होने से पूर्व अपने अंदर करिए, आप असफल हुए हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम के आचरण के मूल्यांकन उनके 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 व्यक्तित्व के अनुसार आप असफल हुए हैं, आप कतई राम भक्त नहीं हो सकते।
आप कह रहे हैं कि बीजेपी राम भक्त नहीं हो सकती, बीजेपी कह रहे हैं कि congress और तमाम विपक्ष के दल जो हैं वो राम विरोधी हैं।
नहीं, शास्त्रार्थ कर लें, आके बात कर लें, ये क्यों हवा हवाई बातें नहीं। गांधी की जो राम की संकल्पना थी, बीजेपी के किसी व्यक्ति ने नहीं पढ़ा। अगर पढ़ते इस तरह का व्यवहार और आचरण नहीं करते।
तो अयोध्या जाने से कोई परहेज नहीं है, बस आप इस तौर पे देख रहे हैं कि बीजेपी और आरएसएस ने उसे राजनीतिक एजेंडा बनाया।
नहीं, ये नहीं, शंकराचार्य भी नहीं जा रहा।
जी।
आप लोग तो बड़े चैनल वाले लोग हैं, अचानक शंकराचार्य आपको कमतर दिखने लगे हैं आपके चैनल को, उनका जिक्र नहीं होता है, उनके बारे में बताइए वो क्यों नहीं जा रहे हैं।
जी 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 जी।
जितने अखाड़ा हैं अयोध्या में, उनकी क्या भूमिका है? तुम और साफ तौर पर कहते हैं रामानंद संप्रदाय का है, शैव का कोई मतलब नहीं, शक्ति का कोई मतलब नहीं। क्या कर रहे हैं आप इस धर्म को? महासागर वाले धर्म को ना आप तालाब बना रहे हैं, तालाब।
अंतिम सवाल करूंगा सर, बहुत सारे ऐसे बयान भी आ रहे हैं, चाहे इस पार्टी से या उस पार्टी से, क्योंकि 22 तारीख को एक बड़ा दिन देख रही है, देख सरकार भी बता रही है, वहां का जो प्रशासन है वो बता रहा है और पूरी तैयारी की जा रही है, लेकिन ऐसे वक्त में बहुत विवादास्पद बयान भी सामने आ रहे हैं हर पार्टी के लोगों से, तो कैसे इस, इन सब बयानों को देखते हैं, किसी भी आपकी पार्टी हो या कोई पार्टी हो?
मैं सीधे तौर मैं सीधे मैं मैं सीधे तौर पे कहता हूं, राम की प्राण प्रतिष्ठा यहां जिनके अंदर है ना, वो इस तरह के बयान बयानों से परहेज करेंगे। और सावित्रीबाई फूले को कोई उद्धृत कर दे तो फांसी पे लटका दीजिए। कबीर को मैं उद्धृत कर दूं, हुँ? अगर मैं कह दूं आज कबीर के दोहे को बिना कबीर का नाम लिए अपने नाम से लिख दूं ट्विटर पे, आप लोग शाम में शो कर देंगे मेरे खिलाफ। ये जो एक परिपाटी विकसित हो रही है ना, इस परिपाटी से बचना चाहिए। गिरिराज सिंह जी ने कहा करीब एक हफ्ता पूर्व कि विपक्ष बम ब्लास्ट करवा सकता है, उस पर कोई डिबेट नहीं हुई। माफी के साथ कहता हूं, आपके चैनल में भी जिक्र नहीं आया। ये दुख का विषय है और ये दुख सामूहिक है।
तो ये दुख सामूहिक है, मीडिया से अपेक्षाएं अधिक है Manoj Jha को, लेकिन ये जरूर कह रहे हैं कि कहने का अर्थ यह है कि राम विरोधी ये लोग नहीं है, मंदिर जाएंगे लेकिन जब भगवान बुलाएंगे और जब इन्हें भगवान के दर्शन करने के मन करेंगे तब ये लोग जाएंगे, इसमें राजनीति नहीं होनी चाहिए। कैमरा पर्सन राकेश नेगी के साथ नीरज कुमार, News18 इंडिया, दिल्ली।